नमस्कार दोस्तों, राजस्थान चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी को असम में हुए चुनाव नतीजों में भी बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें, जहां कुछ दिन पहले ही राजस्थान में नगर पंचायत के चुनाव हुए थे, तब भारतीय जनता पार्टी ने बाजी मार ली थी, लेकिन अब राजस्थान नगर पालिका परिषद के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हार का सामना करना पड़ा है। भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर तीसरे नंबर पर पहुँच गई है। वहीं असम चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई है। यहाँ भी भारतीय जनता पार्टी तीसरे नंबर पर पहुंच गई है। जी आपको बता दें, असम में बीटीसी के चुनाव हुए थे। यहाँ के 40 सीटों में से भारतीय जनता पार्टी को बहुत ही कम सीटों पर जीत मिली है। आपको बता दें, असम बीटीसी का चुनाव 7 दिसंबर और 10 दिसंबर को हुआ था। अब इसके नतीजे सामने आ गए हैं। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को राजस्थान के नगर पालिका और नगर परिषद के चुनाव में झटका लगा है, वैसे ही असम के बीटीसी चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। जी आपको बता दें, जहां एक तरफ असम बीटीसी के चुनाव में कुल 40 सीटों में से भारतीय जनता पार्टी को महज 9 सीटों पर ही जीत मिली है। आपको बता दें, बीटीसी के कुल 40 सीटों में से बोडोलैंड पीपुल फ्रंट यानी बीपीएफ को कुल 17 सीटों पर जीत मिली है, जबकि यहाँ की 40 सीटों में से यूनाइटेड पीपुल पार्टी लिबरल को यानी यूपीपीएल को 12 सीटों पर जीत मिली है। यूपीपीएल 12 सीटों पर जीत के साथ दूसरे स्थान पर पहुंच गई है। वहीं भारतीय जनता पार्टी को 40 में से महज 9 सीटों पर ही जीत मिली है। हालांकि यहां पर Congress अपना कमाल दिखाने में कामयाब नहीं रही। Congress को महज एक सीट पर ही जीत मिली है। हालांकि किसी भी पार्टी को यहां पर बहुमत का आंकड़ा नहीं मिला है, लेकिन अब इस चुनाव को साल 2021 में होने वाले विधानसभा चुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। राजनीतिक जानकारों के मुताबिक 2021 में असम में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल यानी बीटीसी चुनाव को सेमीफाइनल की तरह देखा जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ राजस्थान में भी राजस्थान नगर पालिका और नगर परिषद की, जिसमें 1775 सीटों के लिए चुनाव हुए थे, इसमें 12 जिले की 50 निकाय, जिसमें 43 नगर पालिका और 7 नगर परिषद शामिल हैं। इसके 1775 वार्डों के लिए चुनाव हुए थे। इस 12 जिलों की 1775 वार्डों में Congress सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। Congress को 1775 सीटों में से 620 सीटों पर जीत मिली है, जबकि भारतीय जनता पार्टी को 1775 सीटों में से 548 सीटों पर जीत मिली है। वहीं यहां पर निर्दलियों ने भारतीय जनता पार्टी को भी पछाड़ दिया है। निर्दलियों के खाते में एक सीट में से पाँच सौ पंचानवे सीटें गई हैं। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी तीसरे नंबर पर पहुंच गई है, जहां 2017 के चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी के पास 50 निकाय में से 34 शहरों में कब्जा था, लेकिन अब पाँच साल बाद सिर्फ चार स्थानों पर ही भारतीय जनता पार्टी का कब्जा बरकरार है। वहीं Congress को जब वो विपक्ष में थी तब 14 शहरों पर उनके अध्यक्ष थे, लेकिन अब Congress को 16 जगहों पर स्पष्ट बहुमत मिला है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने कब्जे वाली 30 निकाय में बहुमत गंवा दिया है। इस बार सबसे ज्यादा फायदा निर्दलियों को हुआ है। वहीं आपको बता दें, एक हजार सात सौ पचहत्तर सीटों में से 12 सीटों पर अन्य को जीत मिली है।